Students, welcome back to PSC Pi Study Circle. आज की वीडियो है 10th NIOS के स्टूडेंट्स के लिए और गाइस यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे Social Science जिसका कोड है 213, उसके चैप्टर नंबर 19 को जिसका नाम है राज्य स्तर पर शासन। तो इस चैप्टर के most important question with answers हम डिस्कस करने वाले हैं जो Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और जैसे कि आपके एमसीक्यू क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं तो वो भी हम यहाँ कवर करेंगे। Then उसके बाद आपके जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं तो उनमें से आपके लॉन्ग और शॉर्ट हर टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। बाकी अगर आप चैनल पर न्यू हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन को दबा लेना, क्योंकि NIOS Board की तरफ से जितनी भी लेटेस्ट अपडेट्स होती हैं वो आप तक हम ईजिली पहुँचाते रहते हैं। इसके अलावा आपका कहीं भी कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर हम बात करेंगे इस चैप्टर नंबर 19 से पहले के चैप्टर्स की, दैट मीन्स 18 तक के चैप्टर्स मैं ऑलरेडी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे करवा चुकी हूँ। तो चैप्टर नंबर 1 से लेकर 19 तक सारी वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। और अगर आपको लेक्चर्स अटेंड करने हैं तो आपको वो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियोस मिल जाएंगी। और साथ ही साथ गाइस अगर आप NIOS के स्टूडेंट हो, Social Science आपके पास सब्जेक्ट है, तो उसके लिए आप जो है क्या कर सकते हो, तो आप देख सकते हो ये रहे इसके क्वेश्चन आंसर्स। अगर आपको अगर अच्छे से इसको पूरे syllabus को स्टडी करना है, हिंदी या इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हो, तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। ऐप का नाम है PSC Pi Study Circle। इस ऐप पर आपको पूरा का पूरा ये syllabus मिल जाएगा। लेक्चर्स हमने वहाँ पर डाले हुए हैं, पूरा कोर्स करवाया हुआ है आसिफ सर ने, तो आप लेक्चर ज़रूर अटेंड करिए। पूरा कोर्स बहुत ही कम फीस में है with previous year question paper solution. तो डेमो videos हैं, एक बार ज़रूर देखिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है ऐप का। और साथ ही वहाँ पर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, अपने सॉल्व असाइनमेंट, सॉल्व प्रैक्टिकल वहाँ से ईजिली परचेज कर सकते हो। तो अगर आप NIOS Board के स्टूडेंट हो तो ऐप आपके फ़ोन में होनी बहुत ही ज़रूरी है। सो चलिए देख लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन, जो कि आपका पहले हम एमसीक्यू देखेंगे। तो पहला एमसीक्यू क्वेश्चन है, भारत में कौन सी शासन प्रणाली है। काफ़ी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है आपका ये, और ये आपको पता भी होना चाहिए। तो देखो भारत में कौन सी शासन प्रणाली है, आ, क्या ऑप्शन है, अध्यक्षीय, ख है संसदीय, ग है दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखो भारत में जो शासन प्रणाली है ना वो है संसदीय, ठीक है, संसदीय शासन प्रणाली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यपाल को कौन नियुक्त करता है। तो आप देख सकते हो क्या ऑप्शन है राष्ट्रपति, ख है प्रधानमंत्री, ग है देश के मुख्य न्यायाधीश, या फिर घ है चुनाव आयुक्त। तो राज्यपाल को जो नियुक्त करता है वो करता है राष्ट्रपति। तो यहाँ पर आपका पहला ऑप्शन ही सही हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन है, मंत्री परिषद का कार्यकाल कितने सालों का होता है। तो क्या ऑप्शन है 5 वर्ष, ख है 1 वर्ष, ग है 3 वर्ष, या फिर घ है इनमें से कोई नहीं। तो देखो मंत्री परिषद का जो काम होता है ना वो 5 वर्ष का होता है, कार्यकाल होता है, सॉरी कार्यकाल, ठीक है, जिस दौरान ये लोग काम करते हैं तो 5 वर्ष का होता है। क्वेश्चन नंबर 4 है, विधानसभा की पीठासीन अधिकारी कौन होता है। अ, क्या ऑप्शन है सभापति, ख है अध्यक्ष, ग है मुख्यमंत्री, या फिर राज्यपाल। तो देखो विधानसभा का पीठा, पीठासीन अधिकारी जो होता है वो सभापति होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, धन विधेयक कौन प्रमाणित करेगा? तो क्या ऑप्शन है मुख्यमंत्री, ख है सभापति, ग है राज्यपाल या फिर अध्यक्ष। तो देखो धन विधेयक जो है वो कौन प्रमाणित कर, प्रमाणित करेगा, प्रमाणित करेगा वो करेगा अध्यक्ष। तो ग ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, विधान परिषद की सदस्यता ग्रहण करने के लिए कितनी आयु सीमा निर्धारित की गई है? तो विधान परिषद की सदस्य ग्रहण करने के लिए चार ऑप्शन है, तीस वर्ष निर्धारित की गई है, पच्चीस वर्ष की गई है, पैंतीस वर्ष या फिर इनमें से कोई नहीं। तो विधान परिषद की सदस्यता ग्रहण करने के लिए व्यक्ति को तीस वर्ष की आयु का होना आवश्यक है। तो यहाँ पर आपका क्या ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगर आपको पीडीएफ चाहिए इस वीडियो की, so you can join my Telegram channel. Telegram का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ से आप अदर सब्जेक्ट की जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की पीडीएफ होती है वो भी डाउनलोड कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं गाइज। नेक्स्ट क्वेश्चन है जिला न्याय, सॉरी क्वेश्चन नंबर सेवन है ना अभी आपका, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो क्या ऑप्शन है राज्यपाल, ख है भारत का मुख्य न्यायाधीश, ग है प्रधानमंत्री या फिर घ राष्ट्रपति। तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति जो करता है ना वो राष्ट्रपति करता है, तो यहाँ पर आपका घ ऑप्शन राइट होगा। चलिएगा इस क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं, जो कि है जिला न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? क्या ऑप्शन है राज्यपाल, ख है राज्य लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष, या फिर ग है उच्च न्यायालय या फिर घ मुख्यमंत्री। तो जिला न्यायाधीश की नियुक्ति जो करता है वो राज्यपाल करता है, तो आपका यहाँ पर क्या ऑप्शन राइट होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं, जो कि है उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की आ, सेना वृत्ति की आयु सीमा कितनी आयु सीमा कितनी निर्धारित की गई है? तो आ, क्या ऑप्शन है पैंसठ वर्ष, ख है साठ वर्ष, ग है बासठ वर्ष या फिर घ है अट्ठावन वर्ष। तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेना वृत्त की आयु सीमा जो है वो बासठ वर्ष निर्धारित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, लास्ट जो आपका एमसीक्यू है वो है राज्य विधायिका की बैठकें वर्ष में कम से कम कितनी बार होनी चाहिए? तो क्या ऑप्शन है दो, ख है चार, ग है छः या फिर घ आठ। तो राज्य विधायिका की बैठकें वर्ष में कम से कम जो है हमारी दो बार होनी चाहिए। तो क्या ऑप्शन आपका यहाँ पर ठीक हो जाएगा। चलिए गाइस देख लेते हैं अब इसके five most important question with answers, तो आप इनको भी अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। तो फर्स्ट क्वेश्चन है वो आप लोग देख सकते हो, वह है कि भी उन स्थितियों की व्याख्या करिए जिनमें राज्यपाल अपनी विधायी शक्तियों का प्रयोग कर सकता है। कौन कौन सी ऐसी कंडीशंस हैं जिनमें जो राज्यपाल है अपनी विधायी शक्तियों का वो इस्तेमाल कर सकता है। तो आप देख सकते हैं राज्यपाल राज्य का प्रधान होता है, वह मंत्री परिषद की सहायता से राज्य का शासन चलाता है। भारत के प्रत्येक राज्य में राज्यपाल की व्यवस्था की गई है। व्यवहार में राज्यपाल की सभी वैधानिक शक्तियों का प्रयोग मुख्यमंत्री के, किसके, मुख्यमंत्री के नेतृत्व में राज्य मंत्री परिषद के द्वारा किया जाता है। राज्यपाल मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है और उसके परामर्श पर राज्य के मंत्री परिषद के अन्य मंत्रियों की नियुक्ति फिर की जाती है। मुख्यमंत्री का यह संवैधानिक दायित्व है कि वह राज्यपाल को राज्य प्रशासन के बारे में सूचनाएं भी दे तथा प्रस्तावित विधेयक के संबंध में सूचनाएं वो उससे मांग भी सकता है।
कुछ विशेष परिस्थितियों में संविधान ने उसे अपने विवेक के आधार पर कार्य करने की भी अनुमति दी है। ठीक है, चलो तो ये हो गया गाइज हम लोगों का first question. Now let's see second question, जो कि आप लोग देख सकते हो, उच्च न्यायालय एक अपीलीय न्यायालय किस प्रकार है? अपीली, ठीक है, अपीलीय है। तो देखो उच्च न्यायालय एक अपीलीय न्यायालय भी है। जिला स्तर पर स्थित सभी अधीनस्थ मामलों के निर्णयों के विरुद्ध उच्च न्यायालय को अपील सुनने का अधिकार है। जी हाँ, जो हाई कोर्ट होता है उसको, जो हमारे जिला स्तर पर जो न्यायालय होते हैं ना, अगर वो किसी की बेल को मना कर दें एक तरीके से, तो वो फिर कहाँ पर अपील कर सकता है? वो हाई कोर्ट यानी उच्च न्यायालय में अपील कर सकता है। बहुत सारे ऐसे केसेस होते हैं जिनको अगर जिला स्तर पर कोई जो है मामलों के निर्णय, निर्णय मतलब आपके इसमें नहीं आता तो आप हाई कोर्ट में फिर अपील कर सकते हो। दीवानी मामलों में जिला न्यायाधीश के निर्णयों के विरुद्ध उच्च न्यायालय में अपील भी की जा सकती है। यदि सत्र न्यायालय ने सात वर्ष या फिर इससे अधिक का कारावास दिया हो, ठीक है, तो उसके निर्णय के विरुद्ध उच्च न्यायालय के समक्ष अपील कर सकते हैं। तो उच्च न्यायालय एक अपीलीय है, मतलब इसमें हम अपील कर सकते हैं। ठीक है, चलो आगे बढ़ लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करें for the upcoming videos. Next question है क्वेश्चन नंबर थ्री, जो कि आप देख सकते हो, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कैसे होती है, प्रोसेस एक तरीके से आपको बताना है। तो देखो उच्च न्यायालय की नियुक्ति, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। उच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति के समय राष्ट्रपति अनिवार्यतः भारत के मुख्य न्यायाधीश से क्या करते हैं, परामर्श लेते हैं। वह संबंधित राज्य के राज्यपाल से भी परामर्श लेते हैं। अन्य न्यायाधीशों को नियुक्त करते समय राष्ट्रपति संबंधित उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से भी परामर्श लेते हैं। बहुत सारे परामर्श होते हैं इनके। भारत के मुख्य न्यायाधीश का स्थानांतरण, ठीक है, यानी ट्रांसफर दूसरे उच्च न्यायालय में कर सकते हैं। भारत में ये परंपरा विकसित हुई है कि उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के पद राज्य से बाहर के व्यक्ति को ही नियुक्त किया जाता है। तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कुछ इस तरीके से होती है। चलिएगा इस क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं, जो कि है राज्यपाल की चार विधायी शक्तियां। देखो राज्यपाल की विधायी शक्तियां कौन होती हैं, कौन सी होती हैं, उनमें से चार आपको बतानी है। तो पहली है राज्यपाल को विधानमंडल का सत्र बुलाने तथा समाप्त करने की शक्ति है। दूसरी है कि वह मुख्यमंत्री के परामर्श पर विधानसभा भंग कर सकता है। तीसरी है कि वह राज्य विधान परिषद के लगभग एक बटे छह सदस्यों को मनोनीत करता है। और चौथी है कि राज्यपाल के अनुमोदन के बाद ही कोई विधेयक कानून बनता है। तो इस तरीके से राज्यपाल की चार विधायी शक्तियां इस प्रकार हैं। चलिए last and final question of this video हम लोग देखते हैं। राज्यपाल और मुख्यमंत्री के पारस्परिक संबंधों की आपको व्याख्या करनी है, यानी राज्यपाल और मुख्यमंत्री के जो परस्पर संबंध होते हैं उनकी व्याख्या करनी है।
तो देखो, राज्यपाल तथा मुख्यमंत्री राज्य प्रशासन में राज्यपाल, मुख्यमंत्री तथा मंत्रिपरिषद के योग से राज्य की कार्यपालिका का क्या होता है, गठन होता है, इनके मिलाप से, इनके योग से। हम यह जानते हैं कि राज्यपाल मुख्यमंत्री को नियुक्त करता है। सामान्यतः राज्य विधानसभा के बहुमत दल के नेता को ही मुख्यमंत्री पद पर नियुक्त किया जाता है, लेकिन कभी-कभी राज्यपाल को मुख्यमंत्री की नियुक्ति के समय अपने विवेक का प्रयोग करना कर निर्णय लेना होता है। जब राज्य विधानसभा में बहुमत का निर्णय करना कठिन हो जाता है तो मुख्यमंत्री के परामर्श से राज्यपाल मंत्रिपरिषद के अन्य सदस्यों की नियुक्ति और उनके बीच विभागों का बंटवारा करता है। यह मुख्यमंत्री का संवैधानिक दायित्व है, यानी फर्ज है कि वह राज्यपाल को मंत्रिपरिषद के प्रत्येक निर्णय से क्या कराए, अवगत रखे। राज्यपाल मुख्यमंत्री से राज्य प्रशासन के बारे में सूचनाएं तथा प्रस्तावित विधायकों के संबंध में सूचनाएं मांग सकता है। वह कि मुख्यमंत्री को किसी एक विषय पर एक मंत्री द्वारा व्यक्तिगत रूप से किए गए निर्णयों को मंत्रिपरिषद के समक्ष विचार हेतु प्रस्तुत करने का निर्देश भी दे सकता है। तो इस तरीके से राज्यपाल और मुख्यमंत्री के पारस्परिक संबंधों की हमने यहाँ पर व्याख्या की। सो गाइस, विद दिस हमने यहाँ पर इसके most important MCQ and question answers करे हैं डिस्कस। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। लाइक करें, शेयर करें और चैनल को करें सब्सक्राइब। और अगर आपको Social Science का हिंदी या फिर इंग्लिश मीडियम में पूरा कोर्स अपना कंप्लीट करना है, लेक्चर्स आपको अटेंड करने हैं, बढ़िया तरीके से समझना है, तो उसके लिए ऐप पर हमारे इस कोर्स को ज़रूर परचेज करें। बहुत ही कम फीस में है। तो ऐप का नाम है PSC Pi Study Circle, जो कि NIOS के बच्चों के लिए बहुत यूजफुल है। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। वहाँ पर बहुत सारे लेक्चर्स आपके लिए हैं, डेमो videos भी हैं, तो डेमो देख करके भी आप जो है कोर्स में एनरोल कर सकते हैं। बाकी इससे प्रीवियस चैप्टर्स के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। आपके सभी सब्जेक्ट के सॉल्व असाइनमेंट, सॉल्व प्रैक्टिकल आपको ऐप पर भी मिल जाएंगे और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी। इंग्लिश के लिए मेरे दूसरे चैनल को विजिट करना बिल्कुल ना भूलें, जिसका नाम है लर्न इंग्लिश बाय तबस्सुम। तो लर्न इंग्लिश चैनल पर NIOS, NIOS के जो स्टूडेंट्स हैं उनका पूरा मैं इंग्लिश का syllabus डिटेल में कंप्लीट करवा रही हूँ, रीडिंग, राइटिंग और साथ ही साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर्स। तो एक बार ज़रूर देख लेना। साथ ही आपकी स्पीकिंग रिलेटेड videos भी आपको वहाँ पर मिल जाती हैं। तो इस चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। अगर आपको हमारे व्लॉग देखना अच्छा लगता हो, अगर आप हमारी टीम से मिलना चाहते हो कि हम किस तरीके से काम करते हैं, कैसे आपके लिए प्रिपरेशन करते हैं, so for that you can join my vlog channel. Vlog का नाम है मेरा Tabassum Haidar, तो इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। प्लीज़ मुझे वहाँ पर ज़रूर ज्वाइन करिएगा। चलिएगा, see you in the next video. Till then keep studying Pi Study. Thank you so much and good bye.